तो अगर आपने अगर कोई गारंटियाँ दे ही दी चुनाव के टाइम, तो जो गारंटियाँ दी तो आपको तो पता होगा कि इनकम कहाँ से आएगी। जब इनकम कहाँ से आएगी आपको पता था तो फिर गारंटियाँ क्यों दी भाई? सोचने की बात है। <laughs> सोचने की बात है। <laughs> मैं मैं ये कहना चाहता हूँ कि इसमें सोचने की बात है कि सबसे पहले तो इनकम सोर्सेज, गारंटियाँ देने से कुछ ऐसा फायदा नहीं है कि गारंटियाँ दे दी और गारंटियाँ ऐसी नहीं दी। भाई मैं जब अपने घर से चलता हूं, मैं चौंतड़ा से पढ़ना चालू करता हूं शिमला तक, अरे हर जगह लिख भी दिया भाई, लिखने की क्या जरूरत थी? लिख दिया कि हम 1500 हर महीना देंगे, कहां से दोगे आप? अगर 1500 अगर हर महिला को देना है तो हमारे तकरीबन जैसे आपने कहा है 18 से 60 तक जो महिलाएं हैं साढ़े बाईस लाख है, कहां से दोगे उनको? कर्ज लेकर देना तो दो, फिर तो आगे वाली जनरेशन आपको कोसेगी आके यहाँ। मेरे इस कहने का कि कहां से दोगे जब है ही नहीं, प्रश्न ही नहीं उठता है, नहीं दे पाएंगे। अगर आप साढ़े बाईस लाख महिलाओं को अगर 1500 देना है तो हमें हर महीने साढ़े तीन सौ करोड़ चाहिए और साल का जो है साढ़े चार हजार करोड़ चाहिए, कहां से दोगे? <laughs> तो मुझे ये समझ नहीं आया सर कि मैं माननीय अध्यक्ष महोदय, एक तो इस बात को स्पष्ट कर दो आप कि कर्ज का, ताकि ये मैटर खत्म करें। दूसरा मैं जो कहता हूं कि जैसे आपने जिस तरह से घोषणा कर दी, ये आपकी बहुत बड़ी गलती रही। और मैं ये नहीं कहना चाहता हूं, मैं ये कहना चाहता हूं कि इससे ऐसा नहीं कि सब विधायकों की ऐसी सोच है, जो ओपोजिशन में बैठे हैं उन्होंने भी अपने अपने क्षेत्रों में जाना है, ये अच्छी बात नहीं है। और देखना ये जो चुनाव आ रहे हैं, हो सकता है इसी में आपको इसको भुगतना पड़े। ये सच्चाई है, तो ये मैं झूठ नहीं बोल रहा हूं, इसमें सच्चाई है, क्योंकि ये गलत हो गया है। अभी भी ये है कि हमारे पास, या कोई एक बता दो किसी ने सोचा ये विजन बनाया कि इनकम कहां से आएगी। अब आपदा आ गई, आपदा आई तो हमारे पास तो इतना खर्च नहीं था कि हम अपने पास इसको पूरा कर पाए। ठीक है, लोगों ने हेल्प की, सबने की जितनी हो सकी, लेकिन मेरे आपसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह का अगर हम झूठ बोल बाल करके इस सदन में बैठ के हम टाइम वेस्ट करेंगे तो कोई फायदा नहीं है। हम सबका फर्ज है कि हम एक ऐसा प्लान करें, एक ऐसा विजन बनाएं कि इनकम सोर्सेज, इनकम सोर्सेज के लिए हमें सोचना पड़ेगा, चाहे हमें इंडस्ट्री लगाना पड़े, चाहे छोटी छोटी फैक्ट्री लगाना पड़े, हिमाचल को इनकम या हमके जो पावर सेक्टर है उसके ओर हमें ध्यान पड़ेगा। हाइड्रो पावर सेक्टर जो है हमारे, जिस जिससे हम इनकम इंक्रीज कर सकते हैं। आज हालात ऐसे हो गए कि ऐसे फ्री की घोषणाएं कर करके आज हालात इतने खराब हैं कि आज हमारे हिमाचल को अगर फाइनेंशियली हम देखते हैं, हम बहुत वीक हो चुके हैं। और मैं देखा आपदा के समय में, अगर मैं थोड़ा सा थोड़ा सा टाइम दें सर हमें आप।
दस मिनट हो गए दस मिनट।
मैं अगर इसको थोड़ा सा मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपदा के समय में हमारे पास जो हमारे Joginder में जो नुकसान हुआ, नुकसान हुआ तकरीबन तकरीबन जो एक रिपोर्ट दिखाई गई है विभाग की तरफ से 98 करोड़ तकरीबन नुकसान हुआ, चाहे आईपीएच का है, पीडब्ल्यूडी का, लोगों के घर चले गए। और आप कहते हैं कि हमने साढ़े चार हजार का पैकेज दिया और हालात क्या है, क्या मिला? अगर Joginder की अगर मैं बात करता हूं तो हमें सिर्फ एक करोड़ सत्तर लाख, क्या करेंगे बोल, कहाँ है वो पैसा? कभी बोला सतारह सौ, एक हजार सात सौ करोड़ हमने दे दिया, न्यायाधीश को दिया, कहाँ दिया, डीसी को दिए, वो आगे तो पैसा तो देखो क्यों नहीं आया पैसा, क्या है कारण क्या है? आज ये हालात है हमारे। अभी हमारे हेल्थ मिनिस्टर जो चले गए मेरे क्षेत्र में सर, मैंने पहले भी कहा, पिछले जो सेशन में भी कहा, सिविल हॉस्पिटल, सिविल हॉस्पिटल में जहां छह डॉक्टर हुआ करते थे, आज तीन चार महीने से एक भी नहीं है। बोल एक तो होना चाहिए कम से कम। कम्युनिटी हेल्थ सेंटर में चौंतड़ा में एक डॉक्टर नहीं है, लड़ बड़ोल में सिविल हॉस्पिटल में एक भी डॉक्टर नहीं। बजट का सिर्फ तकरीबन तकरीबन जो हमारी जो इनकम सोर्सेज है, जो रेवेन्यू है हिमाचल प्रदेश का, उसमें सिर्फ उस रेवेन्यू से अगर हम कर्मचारियों की जो पेंशन है, जो उनकी सैलरी है और जो कर्ज लिया हुआ है, अगर उसको ब्याज और उसको जो कर्ज देना है, रीपेमेंट है, अगर उसको हम पूरा कर दें तो बहुत बड़ी। सोचने का विषय तो यह है कि पैसा कहाँ है। ये जो हम बड़ी-बड़ी बातें कर रहे हैं, हमारे पास कितना बजट था? जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो बजट पेश किया था, हमारे पास अगर हमारा तकरीबन सैलरी पे 26% जा रहा है बजट का, और पेंशन पे
दो।
16% जा रहा है, 16%,
Chhataniya and then Katwal and Chief Minister.
और जो इंटरेस्ट का पैसा है जो हम भर रहे हैं हर साल, उसमें 10% जा रहा है और 10% जो है रीपेमेंट का जा रहा है।
Katwal.
हमारे पास बचा 29%, उनतीस परसेंट।